ALOO matar ki sabji सबको बहुत ही पसंदीदा होती है। और जब इसको छोटे आलू और हरे मटर के साथ बनाया जाए तो इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। तो आज हम आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आलू मटर की रेसिपी। वो भी इतना आसान तरीके से कि वीडियो देखते ही आप बनाने की ट्राई करेंगे। और स्वाद ऐसा कि हर कोई तारीफ़ करेंगे इसे खाने के बाद। तो चलिए दोस्तों, आज की बहुत ही टेस्टी रेसिपी की स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ पर 500 ग्राम आलू को छील कर अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। कुकर में हम एक चौथाई कप सरसों की तेल डाल दिए हैं। में अब इसमें हम आलू को भी डाल देते हैं। इस सब्ज़ी में आप सरसों का तेल का इस्तेमाल करें ताकि इसके स्वाद में और चार चाँद आ जाए। आलू को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भून कर इसको निकाल लेना है। आलू मेरा भून चुका है। अब उसी कुकर में हम दो तेज़पत्ता और कुछ खड़े मसाले को डाल दिए हैं। अब एक मीडियम साइज़ के प्याज को हम ऐसे कट कर लिया है, इसको भी हम इसके अंदर डाल देते हैं। प्याज मेरा हल्का हल्का भून चुका है। अब इसमें हम एक चम्मच अदरक और लहसुन के पेस्ट को डाल देते हैं। प्याज मेरा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम मसाले ऐड कर लेते हैं। तो मसाले में हम लिए हैं एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। मसाले को हम ढककर पाँच मिनट भून लेते हैं। मसाले मेरे भून चुका है। देखिए इसमें तेल रिलीज़ होना शुरू हो गया है। हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर को अच्छे से काट कर इसका प्यूरी बना अब चार से पाँच मिनट इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे ताकि इसमें कच्चापन ना रहे। मसाले मेरे भून के रेडी हो चुके हैं। देखिए दोस्तों, कढ़ी का थिकनेस देखिए कितना लाजवाब दिख रहा है। अब इसमें हम एक कप मटर ऐड कर लेते हैं। मटर को हम दो मिनट अच्छे से भून लेते हैं। मटर मेरा भून चुका है। अब आलू को भी डाल के हम दो मिनट भून लेते हैं।
अब इसमें ग्रेवी के लिए एक गिलास हम पानी को ऐड कर देते हैं। आप ग्रेवी के अनुसार पानी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम एक चम्मच नमक ऐड कर देते हैं। अब इसको ढक्कन लगा के दो सीटी आने तक इसको पका लेना है। देखिए दोस्तों, ALOO matar ki sabji मेरा बन के रेडी हो चुका है। अब इसमें हम ढेर सारे कटा हुआ धनिया पत्ते को ऐड कर लेते हैं। अगर रेसिपी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। चैनल पर नई आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन जाए। एकदम आसान सी रेसिपी है दोस्तों, आप भी एक बार ज़रूर घर में ट्राई करें। तो चलिए दोस्तों, अब हम एक बोल में इसको सर्व कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, देखते ही इसको मुंह में पानी आ जाए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।